जय हिंद, नमस्कार दोस्तों, मैं विराट चौधरी, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल commando academy में। दोस्तों, कई बार आप सभी अभी प्रेजेंट टाइम में जो SSC gd की तैयारी कर रहे हैं, कई बार मेरे से बोलते हैं कि सर आपकी तैयारी कैसी थी। तो आज मेरे साथ में मेरे दो साथी और हैं जिन्होंने ssc gd 2018 का कंपटीशन फाइट करके अभी CRPF में मेरे साथ में जॉब कर रहे हैं। तो बहुत सारे बच्चे बोलते हैं कि सर आप काफ़ी मोटिवेट करते हो और आपके वीडियो भी हमें काफ़ी मोटिवेट करते हैं। तो इसीलिए मैं एक वीडियो और बना रहा हूँ कि मैंने जो तैयारी की थी वो तो फॉर्मूले मैंने आपको काफ़ी बार बता चुका हूँ और किस किस परिस्थितियों में की है। आप सभी को बता दूँ कि सभी के घर की, किसी के भी घर की परिस्थितियाँ अनुकूल नहीं होती है जब तैयारी करता है, सभी के प्रतिकूल होती है। हमेशा आप ज़िंदगी में कहीं पे भी चले जाओ, परिस्थितियाँ कभी आपके अनुकूल नहीं रहेगी। परिस्थितियों से आपको लड़ना पड़ेगा अगर ज़िंदगी में सफल होना है। इसीलिए आज मेरे साथ में और मेरे दो साथी, उनको भी आपको बताएंगे कि उन्होंने तैयारी कैसी की थी, किस प्रकार से पढ़ाई की थी। बहुत सारे बच्चे ये भी बोलते हैं कि सर हम प्राइवेट काम भी करते हैं, जॉब भी करते हैं और तैयारी भी कर रहे हैं और बाद में माइनर नंबरों से रह जाते हैं। और कुछ ऐसे हैं जो अभी तैयारी शुरू किए, जो नए आने वाले, स्पेशली वो भी ज़रूर देखें वीडियो को। और तैयारी कैसे रही तो मैं अपने बारे में अगर पहले बताऊं, मैंने तो काफ़ी बता चुका है, तो इसलिए मैं आपको लास्ट में बताऊंगा। मेरे साथ में पंडित जी है, ये ज्योति भाई है, दोनों इन्होंने भी ssc gd मेरे साथ में इन्होंने फाइट की थी, उसके बाद में हम ट्रेनिंग साथ में किए हैं और एक ही साथ ड्यूटी कर रहे हैं। तो आपको पंडित जी बताएंगे अपने बारे में, फिर इनकी तैयारी कैसी रही थी वो जानिए, फिर बाद में ज्योति भाई बताएगा, फिर मैं आपको अपनी एक बार लास्ट में और बता दूंगा जितने भी बचे हैं। लेकिन आपके लिए वीडियो इसलिए बना रहा हूँ ताकि आपको पता चले कि अभी आप कहाँ पर हो और आगे जाके कितनी आपको मेहनत करनी है, किस हिसाब से इन्होंने मेहनत की थी, क्योंकि कंपटीशन में ज़्यादा फर्क नहीं आया था। हमारे टाइम भी 83, 85, 84 नंबर लाए हम भी, और अभी भी उतने ही लाने हैं। और कंपटीशन दिन ब दिन कंपटीशन बढ़ता जा रहा है। तो लेकिन आपके लिए आपको ये मोटिवेट करेगा वीडियो जान के कि हमारी हिस्ट्री कैसी रही है, हमने कैसी, कहाँ से हम निकल के आए हैं, तो आपको भी उससे कुछ ना कुछ सीखने को ज़रूर मिलेगा दोस्तों। तो अब आपको बताएंगे पंडित जी। पंडित जी बताओ भाई, अपने बारे में बता दो फिर।
जय हिंद दोस्तों, सबसे पहले तो मैं भाई धर्म को बहुत बहुत बधाई देना चाहूँगा जो ये आप लोगों के लिए वीडियो बना रहे हैं, अपना कीमती समय में से समय निकाल के आपके मोटिवेशन के लिए इतना टाइम निकाल रहे हैं आपके लिए। इसके लिए मैं भाई को बहुत बहुत मुबारक देना चाहूँगा, धन्यवाद देना चाहूँगा जो इन्होंने इतना अपने कीमती समय में से। अभी मैं <clears throat> आपको बताना चाहूँगा कि मैं 2009 में 2009 में दसवीं करके मैं उसके बाद पॉलिटेक्निक के लिए चला गया। मैं हनुमानगढ़ से पॉलिटेक्निक किया गवर्नमेंट कॉलेज में। 2012 में पॉलिटेक्निक से मैं पास आउट हो गया। उसके बाद स्थिति तो सभी के घर की ऐसी होती है, सभी को रोज़गार की आवश्यकता होती है, पैसों की आवश्यकता होती है। तो मैंने सोचा कि उस टाइम मेरा गवर्नमेंट जॉब का कोई प्लान नहीं था। मैंने क्या किया, कंपनी उस टाइम मेरा प्लेसमेंट से कंपनी से कॉलेज में मेरा अपना कंपनी में हो गया पॉलिटेक्निक से।
पॉलिटेक्निक से।
उसके बाद पॉलिटेक्निक से हो गया, लेकिन मैं गाँव में जैसे कंपनी से घर पे आता था तो लड़कों का जुनून देखता था, सुबह चार बजे पाँच बजे रनिंग करते थे, उसके बाद अलग से एक्सरसाइज करते थे, रस्सा करते थे। तो मैं सोचता था यार क्यों ना हम भी इस चीज़ को करें। फिर धीरे धीरे मैं उनको देखता गया, लगभग एक महीने देखा, फिर उसके बाद थोड़ा और टाइम बढ़ा, तो मुझे भी लगा कि मुझे भी ये सब करना चाहिए। मेरा एक दोस्त था गांव का जो फौज की तैयारी कर रहा था, मैं बोला यार मेरा भी कोई भर्ती आए तो फार्म लगाना, क्योंकि मेरे को फौज के बारे में नॉलेज नहीं थी उस टाइम।
अभी काफ़ी लोगों को नहीं नॉलेज है इसके बारे में, यानी ऐसे बहुत है।
जी। तो मैं उसको बोला फार्म, जैसे उस टाइम 2015 में एसएससी का बैच आया, उसने उसी ने मेरा घर से डॉक्यूमेंट लिया, क्योंकि उस टाइम मैं घर पे नहीं था, डॉक्यूमेंट लिया, उसी ने मेरा फार्म लगा दिया। उसके बाद वो बोला कि पंडित जी मैंने तुम्हारा फार्म लगा दिया है, अभी वैकेंसी का टाइम है, 10-15 दिन आप रनिंग का तैयारी कर लो। मैं बोला ठीक है। मैं जहाँ भी अपना कंपनी से घंटे भर का जैसे भी टाइम मिलता था मैं अपना समय निकाल के दौड़ता था, कभी 5 किलोमीटर कभी 2 किलोमीटर ऐसे एडजस्ट करके। मेरा फिजिकल हुआ दिल्ली में मेरा, हाँ हमारा PHYSICAL पहले हुआ था दिल्ली में, मेरा PHYSICAL हो गया।
हमारा PHYSICAL पहले हुआ था ना एग्जाम से पहले,
तो PHYSICAL को मैं उस टाइम, मेरा PHYSICAL उस टाइम इतना अच्छा नहीं था क्योंकि तैयारी नहीं दे पा रहे थे, लेकिन फिर भी 22 मिनट में हमने PHYSICAL पूरा कर लिया। अब 5 किलोमीटर को अभी एक अलग से मन में हो गया कि यार PHYSICAL तो कर दिया, अब रिटर्न तो वो बोला यार तूने PHYSICAL कर दिया इतनी कम तैयारी में, तो रिटर्न तो तू कर सकता है।
पाँच किलोमीटर रनिंग,
अब उसका ये छोटा सा मोटिवेशन को मेरे बहुत अंदर में फील कर गया। मैं चलो ठीक है, मैं कोचिंग मैं तैयारी करूंगा। मैंने क्या किया, जैसे ही एग्जाम का डेट टाइम क्लियर हुआ, मैंने 2 महीने कंपनी से छुट्टी, दो, दो महीने का लीव ले लिया कंपनी से।
दो दो तीन महीने का टाइम मिला था अपने को ना। हम्म,
तो कंपनी से लीव लेने के बाद क्या हुआ कि मैं कंपनी से छोड़ दिया। उसके बाद मैं रेवाड़ी आ गया कोचिंग सेंटर में 2 महीने के लिए। तो मैं 2 महीने के लिए लगभग 4 घंटे कोचिंग में पढ़ते थे, 4 घंटे के लगभग। उसके बाद 3 घंटे घर पे तैयारी करता था, ज़्यादा नहीं, 3 घंटे का टाइम निकालता था कोचिंग में, लेकिन ध्यान से पढ़ता था। उसके बाद 3 घंटे घर पे पढ़ता था। और उसके बाद मेरा अच्छा था, अंदर से कॉन्फिडेंस होने लग गया था कि हाँ अब मेरा एग्जाम क्लियर हो जाएगा। और उसके बाद मेरा एग्जाम लगा। एग्जाम लगने के बाद मैं उसको भूल गया एग्जाम को, तो फिर मैं दोबारा अपना छुट्टी लिया हुआ था, मैं दोबारा क्लास मतलब अपना कंपनी शुरू कर दिया।
कंपनी में
अब कंपनी शुरू किया तो उसके बाद क्या हुआ कि रिजल्ट आया, काफ़ी दिनों बाद रिजल्ट आया इसका।
हम्म, तीन चार महीने बाद
तो रिजल्ट आया तो एक लड़-, उस जिस लड़के ने फार्म भरा उसी ने, उसी का फ़ोन आया, यार पंडित जी तुम्हारा एग्जाम क्लियर हो गया है। लेकिन अभी जब होता है ना आदमी 2 महीने की तैयारी करके लगता है, फिर विश्वास नहीं हुआ यार। मैं बोला चलो मेरे पास वो भेजो, अगर वो जो आपने नेट से देखा है रिजल्ट का कॉपी भेजो।
रिजल्ट।
उसने मेरे पास भेजा कॉपी, देखा कॉपी में मेरा नाम है, फिर भी मेरे को यकीन नहीं हुआ। उस रात पूरी रात नींद नहीं आया मेरे को।
हम्म।
मैं सुबह क्या हुआ, जैसे ही दुकान खुला फार्म वाले का, तो मैं तुरंत उसको फ़ोन किया, उसको नंबर बताया, उसने बोला भाई हो गया है तुम्हारा।
पंडित जी एक मिनट है, बहुत सारे बच्चे ये बोलते हैं कि अब हम फॉर्म भर के तैयारी कर सकते हैं कि नहीं कर सकते, अभी तीन महीने चार महीने का टाइम है।
पेपर में।
क्यों नहीं कर सकते? चार महीने हमने दो महीने में एग्ज़ाम क्लियर किया है, वो चार महीने में तो आराम से होगा।
और ये बात मैं बोलता हूँ कि मैंने सिर्फ चालीस पैंतालीस दिन ही तैयारी की थी अच्छे से। और पंडित ये तो बिल्कुल बोलो कंपनी से गए हैं और कितने दो महीने लास्ट।
मैं दो महीने तैयारी किया है मतलब दो महीने में भी कोचिंग सेंटर का तो बीच में छुट्टी आ जाता है कितना, लेकिन आप दो महीने में भी कम पचास दिन ही मान के चलो उसको।
हम्म। और स्कोर क्या था आपका?
मेरा एटी फाइव नंबर आया इसमें एसएससी में।
एट्टी फाइव और मेरे एट्टी थ्री थे तो दो महीने में। लेकिन बात यह है कि तैयारी
बस थोड़ा अंदर से ठानना है कि मेरे को एक टारगेट सेट करना है कि हाँ मेरे को इस भर्ती में लगना है, बस। थोड़ा आदमी अंदर से कॉन्फिडेंस लो सबसे पहले, अगर वो हो गया उसके बाद कोई आपको रोक नहीं सकता।
नहीं, जब आप शुरुआत में जब मतलब जब पहली बार बुक देखी थी ssc gd की, तब क्या फील हुआ था?
पहली बार देखा तो मन ही नहीं लगा उसमें मेरा, मेरे को लगा यार कि यार ये तो देखा तो थोड़ा सा समझ में नहीं आया, लेकिन जैसे दो तीन दिन का चार दिन का समय दिया उसके बाद अंदर से कॉन्फिडेंस आने लग गया, हाँ मैं कर सकता हूँ यार, ये तो ये तो ईजी है।
ज़्यादातर जो बच्चे करते हैं यही करते हैं, वो बुक को देख के ही डर जाते हैं पहले ही कि उनको नहीं आएगा।
यही तो हाँ उनको लगता है भाई ये गलत है ना, ये हमको क्या करना है, अपने सबसे पहले अंदर से कॉन्फिडेंस जगाना है, हाँ मेरे को इस भर्ती में लगना है, टारगेट सेट करना है कि 2021 की भर्ती में मेरे को सिलेक्शन लेना है, कोई रोक नहीं सकता आपका सिलेक्शन को उस टाइम।
आगे बताओ फिर मेडिकल के टाइम?
उस टाइम फिर मेरा एग्ज़ाम क्लियर हो गया, तो एग्ज़ाम क्लियर हो गया तो फिर भी मैं उसमें अपने जॉब में लगा लगा रहा, उसके बाद प्राइवेट कंपनी में लगा रहा, उसके बाद चलता रहा। फिर मेरा मेडिकल के लिए मेरा कॉल लेटर आ गया, अब मेडिकल के लिए आ गया तो मेडिकल पहले कभी कराया नहीं था, इसलिए थोड़ा उस टाइम थोड़ा डर फील हो रहा था।
हम्म। हम्म। एक पंडित जी एक ये भी बहुत सारे बच्चों का रहता है मेडिकल से संबंधित कि मतलब ssc gd और Army के मेडिकल में रात और दिन का फ़र्क है। ssc gd में मतलब कुछ ऐसे पॉइंट है जिनमें पॉइंट नहीं मिलते हैं, जैसे डीएनएस कान का, ये उंगली कटी पिटी, ये भी बहुत सारों को मतलब प्रॉब्लम है, जबकि ssc gd में वो पॉइंट नहीं मिलते हैं। Army वो एक तो आपने देखे होंगे वो स्टिचिंग वाले जिनके कईयों के वो दबे, जबकि अपने ssc gd में वो मेडिकल में नहीं मिलते हैं।
हम्म स्टेज मार्क। देखिए Army में क्या होता है कि स्ट्रेंथ ज़्यादा होती है, लड़के लेने होते हैं 200-300, तो वो क्या है कि निकालने के लिए आपके कुछ गलती है तो भी निकाल देंगे, नहीं है तो भी आपको डाउट के हिसाब से आपको बाहर कर देंगे।
हम्म। हम्म।
लेकिन ssc gd में क्या है, आप केस डाल सकते हो अगर आपको ज़बरदस्ती निकाल दिया तो आप एम्स से या किसी भी गवर्नमेंट हॉस्पिटल से मेडिकल करा के उस डॉक्टर के ऊपर केस डाल सकते हो अगर आपको झूठा निकाला है तो।
हम्म।
लेकिन जेन्युइन प्रॉब्लम है उसका इलाज है, उसको आपको रीमेडिकल में टाइम देगा आपको, ऑपरेशन का नहीं उससे ज़्यादा भी देगा, कभी कभी तो आपको तीन तीन चार चार महीने का टाइम देगा, आपको देगा ऑपरेशन करा के आओ, उस डॉक्टर का फिटनेस लेके आओ, उसके बाद आप यहाँ पे सबमिट करो, हाँ उसके बाद ये होता है।
तीस दिन के आसपास। हम्म। वापस करा लो।
लेकिन Army में ये ऑप्शन नहीं है, डॉक्टर ने निकाल दिया तो निकाल दिया, लेकिन एसएससी में आपको ये ऑप्शन मिलता है।
हम्म। तो कुल मिला के अगर आपको थोड़ी बहुत प्रॉब्लम भी है तो तैयारी करनी है, बाद में देखा जाएगा जो होगा सो। फिर मेडिकल फिट आप ग्राउंड फिट हो गए थे मेडिकल में?
मैं मेडिकल में ग्राउंड फिट हो गया था, मेरे को मेडिकल में कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ जाते ही, मतलब किसी भी चीज़ को
और पंडित जी ने भी वो गलती की है, बहुत सारे करते हैं, इन्होंने भी गलती वही की थी फ़र्स्ट चॉइस वाली। ज़्यादातर क्या है पता ही नहीं रहता कि फ़र्स्ट चॉइस कौन सी डालती है, इसीलिए मैंने वीडियो बना रखे हैं आपके फ़र्स्ट चॉइस के लिए कि आपकी फ़र्स्ट चॉइस कौन सी होनी चाहिए, क्योंकि आपको भी नहीं पता होगा ना उस समय CRPF क्या है।
हाँ दोस्तों, ये मैं बताना चाहूँगा क्योंकि उस टाइम मेरे को फौज के बारे में बिल्कुल नॉलेज नहीं थी, मैं फौज के लिए बिल्कुल नया था।
हम्म।
तो मेरे दोस्त ने फार्म डाला, उसने भी क्या किया, मेरा डॉक्यूमेंट जो अपना जो सेंटर होता है उसी को दे दिया और बोला तू अपने हिसाब से भर दे।
हाँ। ज़्यादा पोस्ट थी।
लेकिन वो गलती है, आपको ये चीज़ को वीडियो देखना है, जानना है कि किसका क्या बेनिफिट है, किसका किस फोर्स कैसे काम कर रही है, और जिसमें आप इच्छुक हो उसमें डालिए।
हम्म। कौन सी पोस्ट कैसे काम करती है?
आप पहले सीखिए कि किसमें फर्स्ट चॉइस मेरे को किसमें लगना है।
फ़र्स्ट चॉइस।
जी।
फिर आप मेडिकल फिट हो गया आपका।
मेडिकल फिट हो गया मेरा, वहाँ से मेरे को फिटनेस दे दिया, बोला आप फिट हो। उसके बाद मैं बड़ा खुश हुआ, फिटनेस हो गया। मैं घर पे आया, घर को वाले को बताया, घर वाले बोले बहुत अच्छी बात है। उसके बाद मैं अगले ही दिन से हमारे जनरल में 80 के 79 से 80, कुछ में 79 वाले और हाँ और 80 के सबसे कम, सबसे कम बीएसएफ का था जी।
आपकी वहाँ मेरिट कितनी रही थी उस समय? सेवेंटी बी एस एफ में थे उस समय ना सेवेंटी नाइन सबसे कम बी एस एफ की थी। सी आर पी एफ की थी या सबसे कम बी एस एफ की? बी एस एफ की थी सेवेंटी नाइन है ना?
मेरा, लेकिन मेरा क्या हुआ तो मेरे 85 नंबर थे, मेरे को CISF बाकी हर फोर्स मिल रहा था सिर्फ एनआईए को छोड़ के।
हम्म।
लेकिन क्या था कि मैं, मैंने फॉर्म गलत भरा हुआ था, इसलिए मेरे पास चॉइस का ऑप्शन नहीं था।
हाँ।
मेरा फर्स्ट चॉइस CRPF फिर चेंज होता नहीं।
और फिर चेंज होती नहीं।
एक बार जो आपने चॉइस डाल दिया, जो मिल गया फोर्स वही मिलेगा आपको।
और अभी हम खुश है इससे भी ये नहीं है कि भाई सी आर पी एफ अच्छी जॉब नहीं है, लेकिन वो है कि फ़र्स्ट चॉइस आपको आपके नंबर के हिसाब से, अब एट्टी फाइव नंबर थे, ये कोई भी मांगते चाहे सी I S F चाहे एस एस एफ में भी जाना चाहते तो चले जाते, लेकिन एक बार जॉब लगने के बाद में बहुत सारे बच्चे बोलते हैं कि सर वापस एग्जाम दे सकते हैं एस एस जी डी का, फिर नहीं दे पाओगे सेम रैंक में।
नहीं नहीं नहीं, देखो आपको एक चांस मिलता है, आप तैयारी करते हो, एक बार मेहनत करोगे आप, दोबारा आपका मेहनत करने का मन नहीं करेगा। लेकिन आप इसलिए बोलते हैं आप अच्छे, मतलब अभी तो आपको तो लोगों को सब नॉलेज हो रहा है धीरे धीरे, और फिर भी धर्म जैसे भाई, ये विराट कमांडो जैसे भाई वीडियो बना रहे हैं, आपको इतना नॉलेज दे रहे हैं, उससे सीखो। उस टाइम हमको ये चीज़ नहीं पता था, कोई था बताने वाला भी नहीं था, हमको ये नॉलेज भी नहीं थी कि भाई यूट्यूब पे देख ऐसे देख ले, क्योंकि टाइम नहीं था हमारे पास इतना।
कोई था भी नहीं यूट्यूब पे कोई बताने वाला। और अभी तो फॉर्म भरने का आपको टाइम मिलेगा, अभी एक महीना है फॉर्म फिलअप होने में, मई से होंगे।
बहुत अच्छी बात है, आपको एडवांस में
हम्म, और पढ़ सकते, मेन चीज़ ये है कि चार महीने हैं, आपने दो महीने में किए तो ये चार महीने में नहीं कर सकते।
बिल्कुल करेंगे। और हमारी एडवांस आपको नए, मैं नए दोस्तों को बताना चाहता हूँ, हमने पचास, पचास दिन में, साठ दिन में ये किया है, 85 मार्क्स लेके आए हैं।
जो नए वाले हैं उनको बताओ एक बार, नए जो दसवीं पास करके आए हैं।
आप जरूर करोगे, क्योंकि जितने आप जो अब एडवांस आ रहे हैं लड़के, हमसे ज़्यादा माइंड वाले हैं, हर चीज़ का नॉलेज है आपको, आप कर सकते हो और करोगे, हमारा कॉन्फिडेंस आप जरूर करोगे।
चलो ज्योति भाई अब तू बता दे ले।
तो मेरा नाम ज्योति प्रकाश है, मैं उड़ीसा का बरगढ़ डिस्ट्रिक्ट का हूँ। मेरा डिस्ट्रिक्ट नक्सल प्रभावित है। मैं चार महीने से तैयारी ये ssc gd किया था। मेरा थोड़ा पढ़ाई में नॉलेज कम था, ऐसे फिजिकली मेरा था।
थोड़ा ज़्यादा था, इसलिए मैं, मेरा विश्वास फिर भी था, मैं नौकरी करूँगा या लगाऊँगा, ऐसे मैं तैयारी किया था, पढ़ाई पढ़ाई भी किया था, ऐसे ट्यूशन ट्यूशन जाके मैं किया था, तीन महीने ट्यूशन किया था, और उसके अलावा physical किया था सुबह शाम।
कितने दिन किया था? हाँ, उसके अलावा? सुबह शाम।
हाँ मेरे गाँव में एक ग्राउंड है, वो वहीं सुबह शाम जाके रनिंग किया था ऐसे फिजिकली के लिए।
हम्म। और तेरे साथ कितने बंदे लगे थे?
मैं से अरे मेरे साथ बहुत थे, सो मैं, अरे मेरे गाँव का नहीं, अगल बगल अगल बगल का था, बहुत आठ दस आदमी थे, सब मिल के दे रहे थे।
तेरे तेरे डिस्ट्रिक्ट मतलब तेरे गाँव के लगे थे और भी? हाँ। कोचिंग वोचिंग सेंटर थे क्या वहाँ पर? कोचिंग सेंटर थे?
हाँ कोचिंग सेंटर थे नज़दीक, जा रहे थे।
जाता था कोचिंग सेंटर?
हाँ कोचिंग सेंटर जाते थे।
हाँ। और
मैं ऐसे तैयारी किया था और वो मैं, मेरा विश्वास भरोसा भी था, मैं भी S S C G D लगाऊँगा, इसलिए मैं फर्स्ट ऑप्शन दिया था सी आर पी। कौन सा मेरे को उसी टाइम मेरे को पता भी नहीं था कौन सा C R P F, B S F, C I S F, ऐसे मैं फर्स्ट चॉइस दे
हाँ।
सभी के साथ होता है।
दिया सी आर पी एफ। और उसी टाइम में दिया, ऐसे PHYSICAL था मेरा भुवनेश्वर, मेरा राजधानी में।
हम्म।
उसके बाद मेरा रेटिंग हुआ, उसके बाद मेडिकल हुआ, ऐसे फास्ट मेडिकल हुआ।
तैयारी किया शुरुआत में कैसा लगा था तैयारी स्टार्ट किया था?
हाँ बढ़िया लगा, ऐसे जोश लगा, मतलब एक के एक देते रहे मैं।
एक बार उड़िया में बोल दे जो उड़िया के देखने वाले उनको यार बहुत सारे बंदे उड़िया में बोल दे एक बार।
अरे हाँ अरे पोच मारो भैया, उसी में कटिंग कटिंग कर।
हाँ बोल दे बोल दे। नहीं नहीं पोज नहीं मारेंगे। पोज नहीं मारेंगे उसी में बोल दे। मैं एडिट भी नहीं करूँगा ज्योति। उड़िया में बोल दे उड़िया में।
अरे नहीं यार, ऐसे तैयार किया था भाई मैं, ऐसे मतलब जब तब नौकरी लग गया, मैं घर में था, उसी टाइम रिजल्ट आ गया, उसी टाइम देख के मेरे को खुश लगा मेरिट लिस्ट जाके फिर दो महीने का, दो महीने के बाद ऐसे भी आ गया कोई मेरा पोस्टिंग लेटर आ गया।
हाँ बोल दे बता। उड़िया में बोल। उड़िया में बोल ज्योति अब। अपॉइंटमेंट लेटर। हाँ।
मेरा बगल में था वो संबलपुर डिस्ट्रिक्ट, वहीं से ज्वाइनिंग किया। और उसके बाद मैं जब ज्वाइनिंग किया, ट्रेनिंग ख़त्म करके पंद्रह दिन जब आया घर में, बहुत बढ़िया लगा, बहुत हाँ खुशी का माहौल था।
खुशी का माहौल था।
मेरा घर वाले भी बहुत खुश थे उसी टाइम।
होना ही है वो स्वाभाविक है।
हाँ अरे नहीं यार, उस बस कटिंग कर दो।
एक बार उड़िया में कुछ भी बोल देंगे। तैयारी कैसे करें बोल दे। ज्योति शर्माता बहुत है।